आंवले का सीज़न है, इसीलिए आंवले की रेसिपी लेकर आई हूँ। आंवले को आप मुरब्बा बना के खाए, achar बना के खाए, कैंडी बना के खाए, चाहे जैसे भी खाए, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद चीज़ है। आप जैसे भी खाएंगे इससे फ़ायदा ही पहुँचेगा। तो इसीलिए आज की रेसिपी कुछ ख़ास है, इसे ज़रूर देखिएगा, आपको ज़रूर पसंद आएंगे। तो कुछ आंवले हैं मेरे पास, इन्हें मैंने एक पैन में इस तरह से डाल रही हूँ और अब हम इसमें डालेंगे आधा कप पानी। आपको इसमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालनी है, बस आधा कप पानी से ये बहुत बढ़िया से कुक हो जाएंगे। और इसे आपको मीडियम फ्लेम पे बस थोड़ी देर इसे पकाना है और जिससे कि ये देखिए इस तरह का वो हो जाएंगे। हल्का सा क्रैक दिखने लगे तभी आपको इसे आँच से नीचे उतार लेनी है। तो ये देखिए आंवला हमारा अच्छे से बॉईल हो चुका है। हमने इसमें पानी के अलावा कुछ भी नहीं डाला है, नमक भी नहीं डाला है। तो अब जो है हम इसे निकाल लेंगे किसी दूसरे प्लेट में। आप चाहे तो आंवले को स्टीम भी करके पका सकते हो, इससे भी ये बहुत बढ़िया से खुल जाता है। तो ये देखिए आंवले को हमने पानी से निकाल ली है और अब जो है हम इसे थोड़ी देर सूखने देंगे। और ये जो पानी हमारा बच गया है उसे फेंकना नहीं है, इसे हम दाल में इस्तेमाल करेंगे। तो ये देखिए आंवला हमारा सूख गया है। तो अब थोड़ी सी मसाला हमने ली है, इसमें है पाँच फोरन, मेथी के दाने, राई के दाने, पीली सरसों और सौंफ। तो इतना ही मसाला जो है हम इस्तेमाल करेंगे। बहुत ज़्यादा मसाला डालने से ना ये रेसिपी जो है वो बढ़िया नहीं बनती है। तो इतनी मसाले को हम पहले हल्का सा ड्राई रोस्ट करेंगे ताकि पीसने में आसानी हो, और उसके बाद जो है हम इसे हल्का सा दरदरा सा पीस लेंगे। तो आपको इसका बिल्कुल फाइन पाउडर नहीं बनानी है। आप अगर मिक्सी जार को थोड़ी देर रुक रुक कर चलाएंगे तो हल्का सा दरदरा आपका ये जो है मसाला बनके तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए मसाला हमारा तैयार हो चुका है, हमने इसे कटोरी में निकाल ली है। और अब हम इसमें ऐड करेंगे एक चम्मच नमक। अभी नमक थोड़ा कम ही डालेंगे, बाद में ज़रूरत होगा तो फिर डाल सकते हैं। एक चम्मच चिली फ्लेक्स, थोड़ा सा तीखापन के लिए, क्योंकि हम इसमें हरी मिर्च नहीं डाल रहे हैं। आधी छोटे चम्मच हींग हमने डाल दी है और एक चम्मच हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है, ये कलर के लिए है। तो अब जो है एक चम्मच हम फिर से इसमें हल्दी ऐड करेंगे और सभी चीज़ों को अच्छे से एक बार मिक्स करेंगे। तो मसाला को आप इस तरीके से मिक्स करके रख भी सकते हैं और जब कभी भी आपको किसी चीज़ की achar बनाना हो तो आप इसकी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं इस तरह से मसाला बना के अक्सर रख देती हूँ। तो अब जो आंवला है, आंवले को आप देख सकते हैं इस तरह से उंगली से खोल के हम इसके अंदर मसाला भर देंगे। ये बहुत ही आराम आराम से हो जाता है और इसे करने में भी बहुत मज़ा आता है। इस तरह से जब आप amle ka achar बनाते हो तो मसाला जो है एकदम अंदर तक जाते हैं और ये खाने में बहुत टेस्टी लगता है, साथ में देखने में भी ये बहुत सुंदर लगता है। घर में कोई गेस्ट आ रहा हो तो इस तरह का achar आप सर्व कर सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लगता है देखने में।
तो ये देखिए, इस तरह से जो है हम सारे मसाले को इसमें अच्छे से भर देंगे। ये देखिए, सारे हमने भर के तैयार कर ली है और ये अभी लगभग रेडी है। तो अब जो है हम इसमें ऑयल डालेंगे। इसके लिए हमने ली है मस्टर्ड ऑयल। ऑयल को हमने बहुत अच्छे से गर्म कर ली है और अब गर्म ऑयल को हम इसके ऊपर डाल देंगे। गर्म ऑयल डालने से क्या है, जो मसाला है वो बढ़िया से अंदर तक सेट हो जाएंगे। और ये आप देख सकते हैं कितना बढ़िया हमारा जो है ये achar अभी बन के तैयार हो गया है। अब इसको हम ऐसे ही रख देंगे जब तक ये पूरी तरह से ठंडा नहीं हो जाता है। और जब ये ठंडा हो जाता है तो ऑयल के साथ ही हम ये आंवले को भी किसी जार में हम भर लेंगे। इस तरह से आंवले का achar आप बना के रखोगी तो बारह महीने आप इसकी लाभ उठा सकते हो, क्योंकि आंवला बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। आप किसी भी तरह से आप इसे खाइए, ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। तो मैं अक्सर इस तरीके से achar बना के रख देती हूँ। आप भी मेरी तरह से एक बार बना के देखिए और पसंद आता है तो कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और अगर आज की रेसिपी आपको ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। मेरी चैनल में इस तरह के काफ़ी सारे वीडियोज़ है, आंवले की और भी achar है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। तो चलिए इसी के साथ ही विदा लेती हूँ। Good bye and take care.